Hello friends, welcome back to my channel Allaboutjobs में। फ्रेंड्स, आज का जो वैकेंसी है वो NEERI की तरफ से निकल कर आ रही है। सो ये फ्रेशर्स इसके लिए कम्प्लीटली एलिजिबल है। कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं रखा गया है, कोई भी एग्जामिनेशन नहीं रखा गया है, डायरेक्ट ऑनलाइन इंटरव्यू होगा। इसमें आप लोगों को salary forty four thousand four hundred fifty per month मिल जाएगी। इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो eligibility criteria, selection procedure and application procedure सब कुछ मैं वीडियो में आगे जाकर डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को स्किप मत करना, लास्ट तक देखिएगा। तो नेक्स्ट चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो फ्रेंड्स, यही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आप लोग देख पा रहे हो कि C S I R National Environmental Engineering Research Institute की तरफ से निकल कर आ रही है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आप लोगों को आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ थोड़ा सा शेयर भी कर दिया करो यार, ताकि हमें ही मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रखिए जॉब के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब है, कोई भी परमानेंट जॉब नहीं है। डिटेल्स पोस्ट की बात करें तो फ्रेंड्स, यहीं पे प्रोजेक्ट एसोसिएट वन और प्रोजेक्ट एसोसिएट टू पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है, जिसमें फर्स्ट है प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए, जिसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग सिविल और कंप्यूटर साइंस डिसिप्लिन में से चार साल का बी टेक किए हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें अप्लाई करने के लिए जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए maximum age limit thirty five years तक रखा गया है। इसमें अगर C S I R U G C NET या तो गेट क्वालिफाइड हो तो उस केस में आप लोगों को salary thirty one thousand plus H R A यानी कि forty thousand per month salary मिल जाएगी। और अगर आप लोग C S I R U G C NET या तो गेट क्वालिफाइड नहीं हो तो उस केस में आप लोग को salary twenty five thousand plus H R A यानी कि thirty one thousand seven hundred fifty per month salary मिल जाएगी। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए, जिसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग केमिस्ट्री डिसिप्लिन में से एम एस सी किए हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें भी अप्लाई करने के लिए जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए maximum age limit thirty five years तक रखा गया है। इसमें अगर आप लोग C S I R U G C NET या तो गेट क्वालिफाइड हो तो उस केस में आप लोग को salary forty thousand per month मिल जाएगी। और अगर आप लोग C S I R U G C NET या तो गेट क्वालिफाइड नहीं हो तो उस केस में आप लोग को salary thirty one thousand seven hundred fifty per month salary मिल जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो फ्रेंड्स, यहीं पे नेक्स्ट पोस्ट है प्रोजेक्ट एसोसिएट टू के लिए, जिसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग सिविल, कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल डिसिप्लिन में से चार साल का बी टेक किए हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। बट इसमें अप्लाई करने के लिए मिनिमम टू इयर्स का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। इसमें अप्लाई करने के लिए जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए maximum age limit thirty five years तक रखा गया है। अगर C S I R U G C NET या तो गेट क्वालिफाइड हो तो उस केस में आप लोग को salary thirty five thousand plus H R A यानी कि forty four thousand four hundred fifty per month salary मिल जाएगी। बट अगर आप लोग C S I R U G C NET या तो गेट क्वालिफाइड नहीं हो तो उस केस में आप लोग को salary twenty eight thousand plus H R A यानी कि thirty five five hundred sixty per month salary मिल जाएगी। प्रोजेक्ट एसोसिएट वन पोस्ट में अप्लाई करने के लिए एक्सपीरियंस की कोई भी रिक्वायरमेंट यहीं पे नहीं है। सो अगर आप लोग फ्रेशर्स कैंडिडेट्स हो तो आप लोग इसके लिए कम्प्लीटली एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप लोग S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आप लोग आपके बी बी टेक और एम एस सी में फाइनल ईयर पे हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो फ्रेंड्स यहीं पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। हर एक कैटेगरी के लिए फॉर्म कम्प्लीटली फ्री है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का जो भी मार्क्स है उसके बेसिस पे आप लोग को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आप लोग का ऑनलाइन इंटरव्यू होगा जो कि माइक्रोसॉफ्ट टीम या तो स्काइप के थ्रू पे होगा। अगर आप लोग इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट होते हो तो उस केस में आप लोग को ईमेल के थ्रू पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। उसके साथ साथ इंटरव्यू का डेट, टाइमिंग और लिंक भी आप लोग को ईमेल के थ्रू पे सेंड कर दिया जाएगा। इसमें अप्लाई करने के लिए आप लोग को इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी वेबसाइट विजिट करके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सबमिट करना होगा। अगर आप लोग का सिलेक्शन यहीं पे हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद ज्वाइनिंग से पहले फर्स्ट आप लोग का प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल टेस्ट होगा और उसके साथ साथ आप लोग का करेक्टर वेरिफिकेशन भी होगा। कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की बात करें फ्रेंड्स, इनिशियली आप लोग को सिक्स मंथ्स के लिए हायर किया जाएगा और उस सिक्स मंथ्स में आप लोग का परफॉर्मेंस चेक किया जाएगा। अगर आप लोग का परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो उसके बाद इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स यही इसका ऑफिशियल वेबसाइट और यही इस नोटिफिकेशन का डिटेल्स जो आप लोग देख पा रहे हो। इसमें अप्लाई करने के लिए आप लोग को अप्लाई ऑनलाइन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी, जिसमें फर्स्ट आप लोग को रेफरेंस नोटिफिकेशन नंबर यहीं से चूज करना होगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि यह है इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर। तो इसमें आप लोग को रेफरेंस नोटिफिकेशन नंबर में से लास्ट ऑप्शन को चूज करना है और उसके बाद प्रोजेक्ट असिस्टेंट लेवल में से प्रोजेक्ट एसोसिएट वन और प्रोजेक्ट एसोसिएट टू में से आप लोग जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो वो आप लोग को यहीं से चूज कर लेना है। और उसके बाद आपको आपके एरिया ऑफ डिसिप्लिन में से इंजीनियरिंग को चूज करना होगा। उसके बाद आपको आपका पर्सनल डिटेल्स यानी कि आपका नेम फिल करना है। उसके बाद आपको आपका डेट ऑफ बर्थ यहीं पे फिल करना है। उसके बाद आपको आपका एज यहीं पे फिल करना होगा। नेक्स्ट आपको आपका कैटेगरी यहीं से चूज करना होगा। उसके बाद आपको आपका जेंडर यहीं पे चूज करना होगा। उसके बाद आपको आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और permanent address with email I D and mobile number आप लोग को यहीं पे फिल करना है। उसके बाद आपको आपका स्काइप आईडी यहीं पे फिल करना होगा। अगर स्काइप आईडी नहीं है तो फर्स्ट आप लोग को स्काइप आईडी क्रिएट करना होगा और उसके बाद ही आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके बाद आपको आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का जो भी डिटेल्स है वो आप लोग को यहीं पे फिल करना है। उसके बाद अगर आप लोग गेट क्वालिफाइड हो या तो C S I R U G C NET qualified हो तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। उसके बाद अगर आप लोग इसके पहले जे आर एफ या तो एस आर एफ पोस्ट में काम किए हो तो उसका डिटेल्स भी आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। और उसके बाद अगर आप लोग के पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। उसके बाद अगर आप लोग के फैमिली में कोई भी C S I R NEERI पे काम करता है तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो।
और ये सब इन्फॉर्मेशन आप लोग को अच्छे से फिल करने के बाद I agree option पे क्लिक करने के बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए इसका कंप्लीट डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स I hope आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ में टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक और इसमें अप्लाई करने का लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और आपका डिग्री एंड डिसिप्लिन कमेंट में जरूर मेंशन करना ताकि आने वाले वीडियो पे मैं आप लोगों के लिए जॉब अपडेट्स लेके आ सकूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आप लोगों को आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के एक लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो बस आज के लिए इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.